राम राम सारे नहीं मैं हूँ आपका छोटा बाई सन्यूर आज आपको मैं एक ऐसे टीचर से मुलाकात करवाँगा जो कि कैथल की शिक्षा वबस्ता नहीं बहुत जादा बदल चुके हैं काफी रिजल्ट दे चुके हैं नैशनल और इंटरनेशनल लेवल पर और चैलेंज क अभी भावक है यानि कि माता पिता अपने बच्चे पैं लाखों रुपे खर्च कर देते हैं बार बेजने के लिए लेकिन यह आपना पता है कि आप अपने बच्चे फ्री में विजास को लेकिन आज आपना पता लगागा जो कि एक बेड़ चाल के सिकार हो रहनी लोग इ कि आप अपने बच्चों को फ्री में बार बेज सकते हैं सब सभी इदर से को मैं बताना चाहूंगा कि देखिए आप भेट चाल फॉलो मत कीजिए सबसे पहले तो यह कोई जरूरी नहीं कि एजेंट ही आपको बाहर बेज सकते हैं आप खुद भी डारेक्ली अपलाई कर सक पेट सकते हां मेरे पास एक लिस्ट है उनमें से मैं कर दो स्क आपको नाम बताया ताँस आप समय निकाल के पी प्रोग्राम है और ना जाने कितनी ऐसी स्कीम हैं जिनके थूँ आप विदेशों में फ्री सिख्षा पा सकते हैं इसके लिए ऐसा कुछ नहीं है कि आपका जो स्टूडेंट पॉर्टफोलियो बहुत ज़्यादा हाई होना चाहिए मतलब बच्पन से ही बहुत ज़्यादा प 75-80% इतना होना चाहिए सेकेंड आपका स्टूडेंट पॉर्टफोलियो में जुड़ जाएगा तो आप किसी भी कंट्री में गवर्मेंट और लेवल वन उनिवर्स्टी में बड़े अराम से अड्मिशन पा सकते हैं जैसे कि आपने बताया कि क्या आपको नहीं लगता कि अभी सूचना का अभाव है और यह सब समझने के लिए किस तरीके से एफर लगाएंगे जो अभी भावक है देखिए कैथल शहर में इस चीज़ इसका बहुत ज्यादा आभाव है लोगों को जानकारी है ही नहीं वैसे सही बताऊं तो थोड़ी भी नहीं है ही नहीं है क्योंकि हम लोग इतना भरोसा करते हैं दूसरे इंसान के ऊपर इसकी कोई हद नहीं है आपको किसी एजेंट ने कहा दिया नहीं मैं आपके बच्चे को वहां बेंज दूआ यहां कर देंगे वह हो जाएगा बहुत कमाएगा पैसे में खेलेगा क्या आपने कभी एड्मिशन लेने के बाद जितने भी बच्चों ने आज तक आइल्स का पेपर दिया है और आपका सामने से रेकेमेंडेशन लेटर भी आया होगा ऑफर लेटर इतने तरीके इतने रास्ते हैं जिन्दगी कि आप पिल्कुल हैडेक फ्री जागे पढ़ सकते हैं बच्चे को विदेश जाने के बाद कोई जरूरत नहीं है कि वो किसी पेट्रोल पंपे काम कर रहा है अपना खर्चा निकालने के लिए किसी कैफे में काम कर रहा है कई पर आरन भी करूं जी सर ये ये पहली बात तो बहुत बड़ी विडंबना है हमारे यहां के लोगों के साथ कि देखिए आपको इतनी महने से कमाई पुंजे होती है जमीन और वही आपको बेचनी पढ़ जाती है तो अच्छा नहीं है कहते हैं कि दादा लाई जमीन है ये आप बेचनी पढ़ जकते हैं बिल्कुल नहीं बेचनी चीए ये एक तरह का बट्टा भी माना जाता है सर चाहें किसी भी चीज के लिए हो आपके दूसरा सर अगर आपको इतना बर्डन रहेगा आपके थ्रूआउट दो साल तीन साल का कोई प्रोग्राम आपने बाहर एंड्र के तौर पर नहीं काम कर पाइंगे विदेशो में जो व्यक्ती स्कील्ड ज्यादा होता है उसे बहुत जल्दी प्यार मिलता है उसे बहुत जल्दी सारी सुविधाय मिल जाती है यह कई सारी प्रॉब्लम्स है जो एक बच्चे को फेस करनी पड़ती है तो बुर्डन होकी जीता है वहाँ पर सर आप डूक्टर भीमराव अमबेडकर जी के बारे बता रहे थी कि वह बी जिस तरह फोराण विज़श्व निश्किशा प्रापत करने के लिए वह भी निस्खीमों के तहट गहे थे देखिए जब अमबेडकर साब जी पढ़ने गए थे विज़शों मे ये सारी डिग्रियां हमारे देश की सरकार के द्वारा बेज जाने पी प्राप्त की थी उनके जो एकनॉमिकल बैक्ग्राउंड था वो इतना स्ट्रॉंग नहीं था कि वो इतनी हाई हाई फीस भर सके हमाँ पे खाने में उनको बहुत जा दिक्कत होती थी तो यह सपोर्ट थ पढ़ने से आपका पॉर्टफोलिव वहां जाने के बाद और कराब हो जाएगा अच्छा नहीं होगा फिर आपको जॉब्स में दिक्कत आएगी अगें फिर वही प्रॉब्लम जो यहां पर आप फेस कर रहे थे जिसकी वज़े से आप यह देश चोड़के भाग गए जी स मैं से आजाएंगे इस इस बहुत सारे समस्हें पैदा हो जाती हैं बच्चे को सकता है कि वापीस आजए हो सकता है यह वह शरम के मारे की वह मैं पैसा नहीं कमा रहा हूं मेरा दो नमर के काम में लग जाओं बहुत सारी इस प्रॉब्लम जाते हैं फिर भाद जी सर जो यह की धरातल पर किसी को कोई जानकारण है इन योजनाओं का फैदा पूर उठाते हैं तो उसे अपने समाज के बारे में अपने दाएं-बाएं पूरे हर तरह की इन्वायर्मेंट की उसे नॉलिज होती है वो इसका बड़े राम से फायदा उठाते हैं आप मानेंगे नहीं सीट खाली चली जाती है सीट खाली चली जाती है इसके अंदर क्योंकि लोगों को पता ही नहीं इतनी स्कॉलर्शिप है अब अपने देश की छोड़ दीजिए हमारे देश की रहन दीजिए ठोड़ो हमारे देश की गवर्मेंट और जो प्राइवेट टेडिट स्कॉलर्शिप स आप विदेश की बात कीजिए आप किसी भी 111 यूवरस्टी में अप्लाई कीजिए अगर आपका पॉर्टफोलियो अच्छा है विदेश वाले आपको फ्री शिक्षा दे देंगे कि हम आपको बला रहे हैं आजाओ जी सर तो ये थी विदेशों में आप अपने बच्चों को कैसे भेज सकते हैं फ्री में स्कीमों की जानकारी बताई और वियन ने चक्रीबन सर्ग के पास 50-60 मेरे पास बड़े अराम से स्कॉलर्शिप से जिन के बारे मुझे जानकारी है और किसी को भी अगर एपलाई करना हो पहली बात तो देखिए मैं हर टाइम अवेलेबल हूं आप लोगों के लिए क्यों हमारा पूरा परपस जो है हमने हमारी नोकरियां चोड़ दी बड़ी बड़ी जहां पर कोरोना में लोगों को नोकरियां नी मिल रही थी तनकानी मिल दे हमने बहुत बड़ी बड़ी नोकरियां छोड़ के यहां पर स्टार्ट किया कि हमने परमान ते और अपना जो इंसीटूट वो सर ने शुरू किया रिजल्ट भी काफी अच्छा रहे सर रिजल्ट एक बार बताऊगे सर मेरा जो फर्स्ट रिजल्ट था वो है अजय सिरोही और कैथल ब्रेकिंग टीवी में उसका इंटर्वी भी आया था असल में लड़का चाय बनाता था तो एक दिन ऐसे भेट हो गई तो बहुत इंटरस्ट था उस लड़के को पढ़नें कि सर मुझे पढ़ा दो किसी तरह से बट मैं अफोर्ड नी कर पाऊंग आपके चाय का खोका है उस लड़के का तो हमने भी फिर बिल्कुल अपना खुले दिल से स्वागत किय है टॉप कॉलिजिज में से एक है उसके बाद फिर सरेंडिय में कौलिफाई हुए है मैं शोरान और अभी हमारे रिसेंड़ी इसी मन्थ चार इंटरनाशनल रेंक है साइंस ओलंपियार्ड फांडेशन के नैशनल साइंस ओलंपियार्ड है यही वह एक्जाम्स है जो आपक अबस्ता खराब है सर खराब नहीं गऊंगा मैं उतना मोटिवेटेड नहीं है लोग इतनी सही नहीं है उतना उस लेवल पर नहीं जिस लेवल पर होनी चाहिए देखिए जैसे कि आप लोगों को एक बहुत बड़ी समस्या फेस करने आरक होगी कि यार जॉब्स नहीं है ज एक्साम होता है और लोग नोकरी भी लगते हैं लेकिन हमारे यहां के लोग नोकरी भी लग पा रहे हैं तो कुछ ना कुस्तों गड़बड है सर गड़बड है फांडेशन एक बच्चा जो छटी क्लास से यूपेसी आई इसकी और इन सब चीज़ों की त्यारी कर रहा है आ कैसे हरा देंगे कोई भी नहीं आरा सकता कैथल में क्या है जब आप ग्राजुएशन कर लेते यानि या बीए बीए सी या बीकॉम जैसी कोई भी आप अपना ग्रेजुएट प्रोग्राम कंप्रीट करते हैं अब तब सोचते हैं अच्छा अब सरकारी नोकरी की त्यारी श कैमेरा तो बेसिक वी कैमेरा तो जीके नहीं और मेरा जीएस नहीं हो रहा होगा कैसे जब फंडामेंटल ही हमारे वीक हैं तो हम लोग एडवांस को इतना हाई-फाई कैसे डवलब कर लेंगे सर किस तो रिखे से आप बदलो गए शिक्शा वस्ता को बात करें दो बदलना कुछ सी हमारा जो मटो है हमारा मोटो बड़ आता हम उसे चोटी कक्षा से ही अई-ई-ई-फ्लल की त्यारी कराना शूरू करा देत हैं चोटी कक्षा मतलब आटवी करक्षा से ही हम लोग बच्चों को आई एस और इन सब चीज़ों में इंडल्ज कर देता है कि पर जितना हो सकता आप इंवाल्व रहिए और बिना उन्हें यह पता चले कि उनको हम लोग कि अधनी दोकि लएक 16 posts Quart एशॉट कर रहे हैं साइक्लोजी सोशलोजी यह सब चीज़ें सिकतरे बस मजाग मजाग में बातों बातों में थोड़ा-ठोड़ा से करते हैं हम उने बहुत ही खतरनाक स्टूडन में कर देते और जाने वाले टाइम में वो सरकारी नौकरी में जाना चाहिए सरकारी नौकरी में जा सकता है विदेश जाना चाहिए विदेश में जा सकता है डॉक्टर बनना चाहता है एंडीय में जाना चाहता है या कुछ भी जो उसका मन है वो आराम से कर सकता है क्यों क्योंकि उसमें प्र बड़ा सरल सा प्रोसीजर है बहुत से बच्चों को पता भी है बहुत से परेंट्स को पता भी है कि आप क्या करते हैं जब कोटा जाते हैं पढ़ने के लिए मैजोर्टी ओफ परेंट्स को मैंने यहां देखा है कि 11 वह कोटा बेज देते थे अब तो लोकडान में नहीं देते हुएं सर यदि कोई और जादा जानकारी आपसे लेना चाहते तो आपसे कैसे संपर से मेरा परसनल मोबाइल नंबर में आपको बतायता हूं वह सेवें टू जीरो सिक्स टू सिक्स ट्रिपल फॉर नाइन बहत्तर जिरो बासट चोंसट चारसो नंचास आप इसमें मुबाइल पी जानना चाहते हैं मुबाइल पर बता दूंगा मुझे सरह सच कोई प्रॉबलम नी क्योंकि हमारा मोटो यह है पर लोगों को अभेर करना जी सर इंसिट्यूट का पता बड़ा ही आसान है हमारा आपने कैथल में जिला परिशद हो है जिला परिशद के साथ ग होगी चैनसल होगी तो गौर्मेंट होस्पिटल के आसपास यानिके सामने जिला परिशद है जिले परिशद के साथ लगती गली पांच नमर गली वहीं पर आपको यह महान आत्मा मिलेंगे जो जादा से जादा जानकारी देने के लिए तैयार मिलेंगे तो आप इस वीडि हो कि हम भी अपने बच्चों को बाहर भेद सकते हैं विदेशों में फ्री में जो कि एक मीडियम मीडियम कलास या लोवर कलास की जो फैमिली है सिर्फ इसलिए नहीं सोच पाते हैं क्योंकि लाकों रुपे लगते हैं ऐसा सुनने में आता है तो अब वो भी यह सपना देख सक हैं कि हम अपने बच्चों को भार भी देशों में पढ़ने के लिए भेड सकते हैं तो इस वीडियो का आप जादा सी जादा शेयर करें और आपका बहुत बहुत धन्यवाद रमन सर जी काफी अच्छी जानकारी अपने दी बहुत बहुत धन्यवाद सर धन्यवाद आप